पंजाब में पांच जनवरी को सभी टोल बंद करने का भारतिय किसानी यूनियन एकता उगराहा ने एहलान किया है सभी टोल दुपहर बारा बजी से तीन बजे तक बंद किये जाएंगे बीके यू एकता उगराहा ने ये फैसला किसान मजदूर संघर्ष कमेटी की मांग पत्र पर सहमती जताते हुए लिया है गुरू गोबिन सिंग जी के प्रकाश पर पर श्रधालू श्रीहरमंदर साहिब दर्शन करने पहुँचे दस्वे सिकुरू गुरू गोबिन सिंग जी की 365 वी जयनती के अफसर पर लाखोश प्रधालू श्रीहरमंदर साहिब में नतमस्तक होने पहुँचे इस पावन अफसर पर श्रीहमंदर साहिब को सुंदर्खूलों से सजाय गया इस दरान जहां श्रीहरमंदर साहिब परीसर में नगर की तन निकाला गया वहीं दूसरी तरफ गोल्डन टेंपल में जलो भी सजाय गये खना में बच्चों से भरी स्कूल बस को ट्रक ने टक कर मार दी बस में करीब 42 बच्चे सवार थे जिन में से दो गंभी टूप से घायल हुए जब बस खना जीटी रोड पर पहुँची तो अचानक बस का टायर पंचर हो गया जिससे बस का ड्राइवर टायर बदलने जा रहा था लेकिन पीछे से एक ट्रक ने बस को जोड़ दार टक कर मार दी कुफ्य एजिंसियों के अनुसार पागिस्तानी टेरर ग्रुप द्वारा पंचाब के पुलिस थानों सरकारी इमारतों को निशाना बनाया जा सकता है सुत्रों के अनुसार एक पुलिस टेशन की रेकी भी की जा सुकी है वही इस पूरे मामले को देखते हुए किंद्र सरकार ने पंचाब सरकार को अलर्ट कर दिया है तरंतारन के सरहली थाना में RPG हमले के बाद एक बार फिर से पंचाब में आतंकी हमले का अलर्ट जारी हुआ है मंगलवार को आतंकी लखवीर सिंग लंडा के एक सब मौड्यूल का परदाफाश करते हुए तीन गुर्गों को गिरफतार किया गया था किंद्र मंत्रे अनुराग ठाकूर ने फिल राहूल गांधी की भारत जुड़ो यात्रा को लेकर तंजकसते हुए कहा कि मेरा राहूल गांधी से सवाल है कि क्या राहूल गांधी यात्रा जम्मू कश्मीर में महबत वैलाने जा रही है या वादा वरंद खराब करने मेरा सवाल उनसे ये है कि क्या अनुचे 375 जम्मू कश्मीर से जो समाप्त किया गया राहुल गांदी जी उससे सहमत है क्या जम्मू कश्मीर में जो एक रोड साट लाग से जादा प्रेड़क पिछले नौ महिनों में आए क्या उसका वो स्वागत करते हैं क्या जम्मू कश्मीर में जो पतराव की घटनाएं बंद हुई और आतंक बाद के किलाव कड़ी कारवाई हुई 375 से हटने के बाद क्या राहूल गांदी जी उसका स्वागत करते हैं अगर यह सब जम्मू कश्मीर के हित में हुआ है और वहां पर रोजगार से रोजगार के अफसर बड़े हैं निवेश आया है तो क्या इनकी यात्रा भा महब्बत फिलाने जा रही है या बातावन खराब करने जाए है जम्मू कश्मीर पुलिस के स्पेशल ऑपरेशन ग्रूप और क्राइस्स रिस्पॉंस टीम ने जम्मू में आसपास तलाशिय भ्यान चलाया आपको बता दे कि जम्मू के सिधरा में इनकाउंटर के दौरान सुरक्षा कर्मियों ने तीन आतंकियों को धेर किया था जिसमें से ट्रक्षालक मौके से भाग निकला जिसके लिए आज जम्मू कश्मीर पुलिस ने सर्च ऑपरेशन चलाया है कॉंग्रेस ने मुद्वार को राहुल गांधी की सुरक्षा में चुक के मामले पर ग्रिमंत्राले को चिठ्ठी लिखी थी कॉंग्रेस ने राहुल गांधी की सुरक्षा में चुक के मामले पर ग्रिमंत्राले को चिठ्ठी लिखी थी जिसके जवाब में CRPF ने आज जवाब सौपा है CRPF ने बताया कि राहुल गांधी ने 113 बार सुरक्षा की ने मुद्वा गांधी की तरफ से हुआ है और वो भी 133 बार जिटी लिखकर वेनु गुपाल ने ना केवल CRPF का मनोबल गिराया है बलकि सिक्योरिटी के मुद्व पर राजनीती भी की है वेनु गुपाल जी ने जो राहुल गांधी की स्क्योरिटी को लेकर देश के ग्रह मंत्री जी को खत लिखा और यहां तक कह दिया कि राहुल गांधी के पास एडुकेट स्क्योरिटी नहीं है वोयलेशन्स हुए हैं आज ये CRPF के जवाब से सपश्ट हुआ कि वोयलेशन हुए हैं तो राहुल गांधी की तरव से हुए हैं और वो भी 113 बार हुई है 113 बार और इन्हीं सबी वोयलेशन्स की जानकरी रा मनोबल अपनी फोर्स का मनोबल गिराया उनको डिमीन किया बलकि एल्टारिक स्टेट्मेंट मीडिया में रहने के लिए थी यह भी बड़ा स्पष्ट हुआ कि वेनु कुपाल जी राजनिती कर रहे थे स्क्योटी के नाम के उपर सिंपती लेने की कोशिश कर रहे थे क्योंकि यह भारत जोड़ो जात्रा एक विफल वियात्रा साबित हो रही है अब वो न्यूस खबरों में रहने के लिए ऐसी होच्छी अर्थे कर रहे हैं हमें बड़ा दुख और खेद है कि ऐसी उन्होंने गंदी राइनिती की स्क्योटी फोर्स के नाम के उपर हमारी अर्सेनिक बलों के नाम के उपर हमने जोची राइनिती की और ये बड़ा देश के सामने अज बड़ा स्पष्ट है कि राहूल गांदी गांदी परिवार और कॉंग्रेस किसी कदर नीचे से नीचे स्टर पर जा सकते हैं ये आज बड़ा स्पष्ट हुआ है किसाने तर आकिश्टिक एर्थ बठिंडा पहुंचे वहाँ उन्होंने मीडिया से बाचित कि और कहा कि 26 जनवरी को देश भर में ट्रैक्टेर मार्च निकाला जाएगा साथी उन्होंने सरकार पर निशाना साधिते हुए कहा कि जहाँ पर आंदोलन होता है देखो जहाँ पर आंदोलन होता है लाठी चार्ज, प्रियस गेस, वाटर केदन ये तो सोबा बढ़ाते हैं आंदोलनों की सरकार अपना काम करें, वो कोट का आदेश होगा, किसानों का अपना काम है, ये तो चलता रहेगा जब तक उसका समधान नहीं होगा, तो ये आंदोलन जारी रहेगा, वापसी नहीं होगा, समधान से ही वापसी होगा 26 जनवरी में बड़ी पंचात होगी जिन्द के अंदर हर्याना में, और और जगा टेक्टर मार्च होगी रोड जाम की बात ये आपका जो प्रस्ताव इस हम आम पब्लिक की तरफ से हम आप एसके में में अब किवार रखते हूं